किसान भाइयों नमस्कार, फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। मैं यूट्यूब चैनल राजू विश्वकर्मा में, और आज आए हम खातेगांव तहसील जिला देवास के गांव सिरालिया खुर्द,
बुजुर्ग।
सिरालिया बुजुर्ग में, और यहाँ हमारे किसान राहुल भाई ने कलौंजी की खेती की है और तो काफ़ी अच्छी खेती कलौंजी की लगी, तो शायद मैं एक वीडियो बना दूँ आप किसान भाइयों के लिए। तो पूछते हैं राहुल भाई से कलौंजी का मार्गदर्शन कहाँ से मिला, इन्होंने कितने पानी लगते हैं, सारी चीज़ें हम कलौंजी भाई राहुल भाई से जानते हैं कलौंजी का अनुभव। तो नमस्कार राहुल भाई।
नमस्कार, आप सभी व्यूअरों का मैं तहे दिल से स्वागत करता हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम राहुल सिरोही है। मैं ग्राम सिरालिया बुजुर्ग, तहसील खातेगांव, डिस्ट्रिक्ट देवास से हूँ। और मैंने लगभग 10 एकड़ में कलौंजी की खेती की है और अभी फसल बहुत बढ़िया लगी है, आप देख सकते हो बहुत बढ़िया लगी हुई है। ये एक पौधा है और बहुत ही बढ़िया लगा है।
ये कलौंजी की मतलब आपने वैरायटी और कौन सी वैरायटी लगाई है?
सर ये वैरायटी मैंने किसान से ही लेकर लगाई है, लोकल लोकल किसान से।
लोकल किसान से?
अभी सिर्फ शुरुआत पहली बार लगाई है मैंने ये कलौंजी की खेती, पहली बार करी है।
अच्छा, तो आपके यहाँ पे एरिया में और भी करते हैं
हाँ, लगभग मेरे क्षेत्र में यहाँ प्रॉपर सिरालिया में लगभग 90 से 100 एकड़ में कलौंजी की खेती हुई है इस बार।
कलौंजी की खेती है?
लास्ट ईयर सभी किसानों को काफ़ी प्रॉफिट हुआ, इसमें काफ़ी फ़ायदा हुआ।
तो अच्छा।
उसके कारण मैंने भी सोचा, मैंने कहा यार देखे तो सही, सीखने को तो कुछ मिलेगा।
जी जी। तो किसान भाइयों, ये राहुल भाई का अनुभव है कि पारंपरिक जो खेती करते आ रहे हैं, यहाँ पे चने की ज़्यादा खेती होती थी पानी की कमी होने के कारण, और गेहूँ भी। इस बार राहुल भाई के पास थोड़ा पर्याप्त मात्रा में पानी था तो इनने कलौंजी लगाई है अपने खेत में। और इसमें कितने पानी लगे?
भाई साहब इसमें लगभग छः पानी लगे।
छः पानी।
छः पानी लगे। अभी छठा पानी चल रहा है और लगभग ये 140 से 150 दिन की फसल है।
कितने दिन? एक सौ चालीस से डेढ़ सौ दिन के फसल।
150 दिन की फसल है।
कितने दिन के अंतराल में पानी लगता है इसमें?
लगभग सर मैंने पंद्रह हर पंद्रह से बीस दिनों में गैप में पानी दिया इसमें।
तो दोस्तों, राहुल भाई जो बता रहे हैं, पंद्रह से बीस दिन के बाद एक पानी लगाना होता है, पंद्रह से बीस दिन के बाद फिर पानी लगाना होता है। और इसमें क्या क्या खाद और दवाइयों का इस्तेमाल है?
सर इसमें सिर्फ एन पी के मिला के मैंने बुआई की है और मात्र एक स्प्रे किया है इसमें।
हाँ,
उस इसमें मैंने सल्फ़र प्लस टेबुकोनाजोल और थाइमेथाक थाइमेथाक और इमामेक्टिन, इसके अलावा कोई स्प्रे नहीं किया।
किस चीज़ का? हाँ, कोई स्प्रे नहीं। बाकी इसमें रोग वगैरह तो कुछ आता नहीं है?
नहीं, कुछ भी रोग नहीं सर। स्टार्टिंग में ज़रूर ये थोड़ा सा सर जलने की स्थिति थी, लेकिन उस समय क्या सर ये सूखे के कारण मैंने बुआई की।
अच्छा अच्छा।
अगर इसको पलेवा करके अगर और बुआई करता मैं तो और मुझे ना ये जलने की जो जली है, थोड़ी बहुत जली है जो आपको दिख रहा है, तो इसमें वो जलती नहीं,
अच्छा। हाँ हाँ। तो किसान भाई और राहुल भाई बता रहे हैं, जैसे हम सूखे में बोकर फिर पानी छोड़ते हैं तो कुछ फसल उगने के बाद गलने लगती है, जलने लगती है, तो आप पलेवा करके बोओगे तो ज़्यादा अच्छा।
उग उगने में दिख। और एक चीज़ और सर इसमें ना स्टार्टिंग में तो ऐसा लगता है सर कि लगभग चालीस दिनों तक तो इस फसल को अपन तोड़ दें या हटा दें, क्योंकि किसान ऐसा है कि वो जब तक अच्छी फसल नहीं दिखती तब तक है ना मन दिल में ऐसी मतलब बेचैनी रहती है यार कि हाँ खेत, हाँ हाँ लगभग ये पंद्रह दिनों में दो पानी तो इसमें उगने में लगने लगेंगे।
हाँ। अच्छा अच्छा। हाँ। हाँ, खेत खाली खाली सा लगता है ना कि उग क्यों नहीं रही, क्या हो गया। अच्छा अच्छा।
मतलब आपने एक पानी निकाला, उसके बाद एक पानी और फटाफट इसमें निकलेगा, क्योंकि इसका दाना जो आता है बहुत कड़क आता है।
हाँ, कड़क हो, कड़क होता हो।
हाँ, और लगभग दो पानी लगते हैं जब जाके ये उगती है, और उगने के बाद उसके बाद इसमें चार पानी और लगते हैं, उसके बाद आपकी फसल पूरी तैयार तरह से तैयार हो जाती है। ये लगभग मेरी फसल बीस से पच्चीस बीस से पच्चीस दिन और मेरी फसल है, ये लगभग मेरा पच्चीस से एक महीना के लगभग ये फसल और लेगी।
ये
इसमें छठा पानी चल रहा है अभी और बहुत बढ़िया लगी है, आप देख सकते हो। लगभग मुझे उत्पादन के हिसाब से अगर मैं बताऊं तो इसमें फल के हिसाब से बताऊं तो ये चार से पाँच कुंटल एकड़ उत्पादन कम से कम, अधिक से अधिक तो अब वो ऊपर वाले के हाथ में और अपनी मेहनत के ऊपर है, लेकिन इसमें मेहनत के हिसाब से तो मैं चार से पाँच कुंटल एकड़ उत्पादन ज़रूर मिल जाएगा।
मिल।
और अभी सत्रह से अट्ठारह हज़ार रुपये कुंटल के लगभग अभी इसका मंडी रेट चल रहा है। और आने वाले समय में अब ये क्या या तो बढ़ता है या घटता है, क्योंकि लास्ट ईयर इसका रेट हमारे यहाँ जो किसानों ने बोई थी उनको लगभग बीस से इक्कीस हज़ार रुपये कुंटल उन्होंने भाव में बेच के आए।
तो आप यहाँ लोकल मंडी कहाँ बेचते हो?
और नहीं, लोकल मंडी नहीं, ये मंदसौर नीमच, नीमच और मंदसौर, इसके अलावा कोई मंडी यहाँ आसपास मंडी नहीं है।
नहीं मतलब
और भविष्य में हो सकता है अगर ये इसका अगर ज़्यादा हमारे क्षेत्र में उत्पादन हुआ तो आने वाले समय में यहाँ व्यापारी आ, आ जाएँ खरीदने।
तो यहाँ भी व्यापारी खरीदने लगेंगे। अच्छा अच्छा। तो राहुल भाई बहुत बहुत धन्यवाद, आपने किसान भाइयों को एक नई फसल की जानकारी दी। हमारे मध्य प्रदेश में भी नई नई तकनीकों से फसल उगा रहा है किसान पारंपरिक खेती छोड़कर। तो आप किसान भाइयों से भी निवेदन है, आप भी पारंपरिक खेती छोड़कर नई नई फसलों का उत्पादन लें और लाभ कमाएं। हम यहाँ पर गेहूँ एक एकड़ में हैं, वहाँ पर अगर आपका दस बारह कुंटल या पाँच कुंटल के हिसाब से भी ये फसल निकलती है तो आपको लाखों रुपयों का मुनाफा हो सकता है।
होती है, मुनाफा हो गया है। और इसमें खर्चा कुछ भी नहीं है सर, इसमें सिर्फ पानी ही लगता है बस।
तो खर्चा कम है, इस पानी का खर्चा है, स्प्रे वगैरह अगर आपकी मर्ज़ी है बढ़ोतरी के लिए और अच्छे पैदावार के लिए कर सकते हो, बाकी इसमें कोई रीग रोग वगैरह नहीं आता।
नहीं, कोई रोग नहीं आता सर इसमें। सर इसकी हाइट भी देखिए ना सर, कम से कम कमर कमर हाइट हो गई है, कमर कमर के लगभग हाइट है।
हम्म। हाँ बहुत कमर के बरोबर हाइट है।
और फुटाव भी बहुत काफ़ी अच्छा आया है। ये डोडी देखिए आप, इसमें लगभग काफ़ी डोडी आई हैं। अब ये डोडी आई है, ये लगभग पकाव, ये इसमें पानी हो गया है और इसमें काफ़ी दाने हैं। फोड़ के देखेंगे इनको तो काफ़ी दाने हैं, मैं आपको बताता हूँ। काफ़ी फल है उसमें, काफ़ी दाने हैं, पोच भी नहीं है उसमें, ऐसा लगना कि पोच होगी, लेकिन काफ़ी दाने हैं। अभी नर्म है, अभी पकाव में लगभग एक महीना ले लेगी, ये पूरे काले कलर के हो जाएंगे दाने। बढ़िया फसल लगी हुई है, लगभग एक डोडी के अंदर सत्तर से अस्सी सौ दाने तक हैं इसमें।
तो राहुल भाई ने किसान भाइयों आपको जानकारी दी कलौंजी की फसल के बारे में। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और अपने किसान भाइयों के साथ शेयर करना, ताकि वो भी अगर नई फसल लगाना चाहें तो आप लगा सकते हो। कलौंजी है और सरसों वगैरह सारी फसल राहुल भाई लगाते हैं नई नई।
सर मैंने लगभग, मेरे पास अस्सी एकड़ का प्लाट है मेरा पूरा, जिसमें मैंने दो तरह के गेहूं भी लगाए हैं, एक पंद्रह चुम्मालीस है, एक पूसा तेजस है। लगभग चालीस एकड़ में गेहूं लगाए हैं और बीस एकड़ में लगभग सरसों की खेती की है और पंद्रह एकड़ में, दस एकड़ में मैंने कलौंजी की खेती की है और दस एकड़ में चने की खेती की है।
तो आपको ज़्यादा प्रॉफिट कौन कौन सी चीज़ में नज़र आ रहा है?
सर मुझे अभी जो फसल लगी हुई है वो मेरी एक सर सरसों और एक कलौंजी, बहुत बढ़िया फसल लगी हुई है सर।
हम्म।
आने वाले समय में मैं इसको जो अभी 25 परसेंट मैंने सरसों की खेती की है और कलौंजी की खेती की है 10 परसेंट, उसको मैं ना बढ़ा के और इसको और 25 से सरसों की खेती को मैं 50 परसेंट करना चाहूँगा। और चने जो लगे हुए हैं सर, उसको मैं पूरी तरह, हमारे यहाँ चने की सर स्थिति अभी थोड़ी सी गड़बड़ाई हुई है, क्योंकि उत्पादन जो मतलब हर साल पहले जो मिलता था, अब उनाला जैसे जलने लग जाते हैं, ठंड मौसम वातावरण साथ नहीं देता।
अच्छा अच्छा। हाँ।
तो आने वाले समय में हमारे यहाँ भविष्य तो चने का तो अब पूरी तरह से है ना ख़त्म हो गया है।
ख़त्म होता जा तो स्वाभाविक है किसान भाइयों, जब हमको पहले जो हम फसल बोते थे उसमें प्रॉफिट अगर कम होगा तो नई फसल की ओर जाना ही पड़ेगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद राहुल भाई आपको, किसान भाइयों को नई फसल की जानकारी दी आपने।
धन्यवाद भाई साहब।
तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना, घंटी का बेल आइकन दबाना ना भूलना, ताकि आने वाली नई वीडियो की जानकारी आप तक पहले पहुंचे। इसी के साथ जय जवान जय किसान।
जय किसान। राम।